नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Perfection IAS में। हिस्ट्री सीरीज को हम लोग बारी बारी से कंप्लीट कर रहे हैं। इस सीरीज को आप लोग कंटिन्यू रूप से फॉलो करें। इसमें उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया जा रहा है जो एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी रिलेवेंट है और बदलते पैटर्न के अनुसार क्वेश्चन को भी उसी तरीके से आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है जो आने वाले, चाहे हम लोग bpsc की बात करें, यूपीएससी की बात करें, इन सारे एग्जामों के लिए समान रूप से रिलेवेंट होगा। पहला प्रश्न है यहाँ पे कथन वन में देख पा रहे हैं, बीसवीं शताब्दी के आरंभ में एक नई संकर वास्तुशिल्प शैली, इसी को हाइब्रिड आर्किटेक्चर भी बोला जाता है, हाइब्रिड आर्किटेक्चर विकसित किया गया जिसमें भारतीय शैली के साथ यूरोपीय शैली का संयोजन था। दूसरा कथन है, लोक वास्तुशिल्प में भारतीय और यूरोपीय शैली का एकीकरण करके अंग्रेज यह सिद्ध करना चाहते थे कि वे भारत के वैध शासक हैं। देखा जाए तो कथन है, एक तरफ यहाँ पे कथन है और दूसरे तरफ यहाँ पे दिया हुआ है कथन सेकेंड है यहाँ पे, ठीक है। तो कथन सेकेंड है, कथन वन का सही तरीके से व्याख्या कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आइए हम लोग देखते हैं कि कैसे ये कथन सेकेंड कथन वन की सही तरीके से व्याख्या कर रहा है। तो बीसवीं शताब्दी के दौरान शुरुआती तौर पे देखा जाए तो एक नई वास्तुकला शैली का डेवलपमेंट किया गया जिसको यहाँ पे बोला गया हाइब्रिड आर्किटेक्चर बोला गया, जिसने भारतीयों को यूरोपियों के साथ जोड़ने का प्रयास किया। कैसे जोड़ने का प्रयास किया तो अंग्रेजों ने यहाँ पे जिस कला का डेवलपमेंट किया उसका नाम रखा गया इंडो सारासेनिक वास्तुकला, वास्तुकला। और इसमें उन लोगों ने इंडो को यहाँ पे जोड़ दिया हिंदू से और यहाँ पे सारसेनिक को जोड़ दिया मुस्लिमों से, मुस्लिमों से यहाँ पे जोड़ दिया, जो कि मुस्लिमों को नामित करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। अब इस शैली के तहत थोड़ा बहुत वास्तुकला में परिवर्तन लाया गया, जैसे कि बड़े-बड़े गुंबद, छत्रियों या फिर जालियाँ हो गया, मेहराब हो गया, इन सारे ही चीज़ों के यहाँ पे बनाए जाने लगा, जो कि मुग़ल काल में देखा जाए या फिर मध्यकाल में देखा जाए तो ऑलरेडी बन रहा था, उसी में थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंजेज लाने का प्रयास किया गया। अब ये सारा चेंजेज क्यों लाया जा रहा है तो दूसरा स्टेटमेंट देखिए कथन सेकेंड, कि लोक वास्तुशिल्प में भारतीय और यूरोपीय शैली का एकीकरण करके अंग्रेज यह सिद्ध करना चाहते थे कि वे भारत के वैध शासक हैं। अब यही चीज़ है ना, देख पा रहे हैं कि भारतीय जो वास्तुकला है उसका भी कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में औपनिवेशीकरण करने का यहाँ पे प्रयास किया जा रहा है और दोनों को यहाँ पे एकीकृत करने का प्रयास किया जा रहा है, अपने आप को वैध करने का प्रयास किया जा रहा है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है 1911 में देखेंगे तो जब किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी का भारत में आगमन होगा, खासकर बंगाल विभाजन के बाद से, तो उनके स्वागत के लिए पारंपरिक गुजराती शैली में जो बनाया गया था, जिसका नाम है gateway of India. Gateway of India जो है इस शैली का अर्थात इंडो सार्सेनिक वास्तुकला शैली का प्रमुख उदाहरण है। लेकिन दूसरे तरफ आपको ये भी ध्यान रखना होगा, आज वर्तमान में जो ताजमहल होटल पूरे भारत की शान है, उस समय उद्योगपति जमशेद जी टाटा ने 1903 के आसपास, आप लोग डेट कंफर्म कर लीजिएगा, 1903 के आसपास इसका निर्माण कराया हुआ था और इसका निर्माण भी हुआ है इंडो सार्सेनिक वास्तुकला के माध्यम से। तो उस समय अंग्रेजों के द्वारा भी उसी कला का प्रयोग करके बड़े-बड़े होटलों वगैरह का निर्माण कराया जा रहा था और जमशेद जी टाटा ने एक तरीके से चुनौती पेश किया। अब यहाँ पे आपको समझना है कि जमशेद जी टाटा जी जब इस शैली का जब प्रयोग करके उनके द्वारा यहाँ पे बनवाया गया तो कई सिंबलाइज प्रतीक हो गया। एक तो उद्यम का प्रतीक हुआ, इसके साथ साथ देखा जाए तो भारतीय कला शैली का भी प्रतीक हुआ। तो इन्हीं सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। लेकिन प्रश्न जो कह रहा है बिल्कुल सही कह रहा है, दोनों ही कथन अलग-अलग सही है और कथन जो सेकेंड है कथन वन की सही तरीके से व्याख्या भी कर रहा है। दूसरा प्रश्न है यहाँ पे कथन वन में अस्थायी बंदोबस्त बंगाल से परे किसी अन्य क्षेत्र में बिरले ही बढ़ाया गया था। 1810 के बाद से कृषि संबंधी कीमतों में गिरावट आई, जिससे बंगाल के जमींदारों की आय पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। अब यहाँ पे आप लोग समझने का प्रयास करिए। दूसरा प्रश्न बहुत सारे स्टूडेंट को लगता होगा कि ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये यहाँ पे बिल्कुल ही गलत है। आइए हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। अस्थायी बंदोबस्त की देखिए बात करें तो आपको ध्यान रखना होगा कॉर्नवालिस के द्वारा लगाया गया था सत्रह सौ तिरानवे में, और इसमें किया क्या गया था तो यहाँ पे जमींदारों को भूमि का मालिक बना दिया गया था और एक जो रेवेन्यू था, एक जो राजस्व दर था, फिक्स कर लिया गया था कि किसी भी परिस्थिति में अनाज कम हो अधिक हो, महंगाई कम हो अधिक हो, डजेंट मैटर, हमें हर हाल में रेवेन्यू यहाँ पे चाहिए। और ज़मींदारों को सूर्यास्त कानून के अंतर्गत भी यहाँ पे शामिल कर लिया गया था। तो इनिशियल वे में देखेंगे, स्टार्टिंग में जब इस व्यवस्था को लगाया गया था तो ज़मींदारों को समस्या आई, सही तरीके से अरेंज नहीं हो पा रहा था, अकाल वगैरह भी पड़ रहा था, तो ज़मींदारों को यहाँ पे समस्या ज़रूर आई। लेकिन चूंकि ये फिक्स था, यही आपको ध्यान रखना है, तो धीरे धीरे यहाँ पे फसल का उत्पादन बढ़ा, महंगाई भी बढ़ी, तो इससे यहाँ पे क्या हुआ, बड़े मात्रा में ज़मींदारों को फायदा हुआ।
ज़मींदारों को यहाँ पे इतना फ़ायदा हुआ कि धीरे धीरे ज़मींदार देखेंगे तो बिल्कुल ही अंग्रेज़ों की तरह ठाट बाट से रहने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों से जाके कलकत्ता के मेन शहरों में भी जाके बसने लगे। इसीलिए यहाँ पे जो कथन सेकेंड एक आ रहा है कि 1810 के बाद से कृषि संबंधी कीमतों में गिरावट तो ज़रूर आई, लेकिन उस समय बंगाल के ज़मींदार अपने आप को काफ़ी हद तक स्टेबलाइज कर लिए थे, इसीलिए बंगाल के ज़मींदारों की आय पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ा, अर्थात वे पूरी तरीके से सस्टेन कर लिए, कोई उनको यहाँ पे समस्या नहीं हुई। क्योंकि राजस्व की मांग क्या थी, पूरी तरीके से फिक्स थी। यही मैं आपको समझाना चाह रहा था। और औपनिवेशिक जो भी राज्य थे, ब्रिटिश राज्य थे, सिंपल भाषा में देखा जाए तो अब महंगाई बढ़े कम हो, अतिरिक्त जो आय थी या फिर जो भी फायदा था ज़मींदारों का, ठीक है, उस पर ये लोग किसी भी तरीके से ब्रिटिश लोग यहाँ पे क्लेम नहीं कर सकते थे, क्योंकि ये ऑलरेडी उसके लिए, ठीक है, कानून बन चुका था। अब इसी से सीख मिला अंग्रेज़ों को कि एक मुफ्त में फिक्स नहीं करना है, इसीलिए देखेंगे तो महलवाड़ी व्यवस्था है, रैयतवाड़ी व्यवस्था है, जहाँ पे एक समय के बाद से पुनः राजस्व का निर्धारण किया जाता था। बिचौलिए के रूप में देखा जाए तो लगभग हटा ही दिया गया था, खासकर रैयतवाड़ी व्यवस्था में। तो काफ़ी आगे चेंजेज लाया गया, लेकिन यहाँ पे कथन तो सही है, लेकिन कथन जो सेकंड है, कथन फर्स्ट सही है, कथन जो सेकंड है ये पूरी तरीके से गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कथन वन में महात्मा गांधी ब्रिटिश सरकार द्वारा घोषित सांप्रदायिक अधिनिर्णय के खिलाफ आमरण अनशन पर चले गए। बिल्कुल ही करेक्ट है। पुनः समझौता का परिणाम एक संयुक्त निर्वाचन मंडल के रूप में सामने आया, जिसमें दलित वर्गों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या बढ़ा दी गई। बिल्कुल सही है। तो बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। कथन जो सेकेंड है कथन वन की सही तरीके से व्याख्या कर रहा है। आपको ध्यान होगा कि 1930 में भीमराव अंबेडकर के द्वारा डिप्रेस्ड क्लासेज एसोसिएशन की स्थापना भी की गई थी दलितों को संगठित करने के लिए। और दूसरे गोलमेज में जिसमें गांधी खुद पार्टिसिपेट किए, इसमें तो सामने सामने आ ही गए, एक तरफ भीमराव अंबेडकर और दूसरे तरफ गांधी। अब अंबेडकर ने उसी समय यहाँ पे पृथक निर्वाचन का पूरा का पूरा अल्पसंख्यकों को, मतलब खासकर दलितों के लिए यहाँ पे रखा हुआ था कि हमें चाहिए ही चाहिए। पृथक निर्वाचन तो ऑलरेडी मुस्लिमों को दे दिया गया था, और उस समय उसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था तो आपको ध्यान होगा, रामसे मैकडोनाल्ड।
रामसे मैकडोनाल्ड उसकी अध्यक्षता यहाँ पे कर रहा था। अब उस समय देखेंगे तो सबसे बड़ा कंट्रोवर्सी का मामला यही था कि वहाँ पे गांधी की बात को अनसुना कर दिया और अंबेडकर की बात को यहाँ पे माना गया पृथक निर्वाचन, पृथक निर्वाचन। और रामसे मैकडोनाल्ड जो उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री ही थे, वे सांप्रदायिक अधिनिर्णय की उनके द्वारा यहाँ पे घोषणा कर दी गई 16 अगस्त 1932 को, 16 अगस्त 1932 को। और एक घोषणा ऐसा था कि मुस्लिम के साथ साथ देखेंगे तो यूरोपीय, सिख, भारतीय ईसाई, एंग्लो इंडियन, दबे कुचले लोग, यहाँ तक कि मराठों की बम्बई की कुछ सीटों के लिए अलग अलग मतदाताओं को यहाँ पे चुना गया था, मतलब सेपरेट यहाँ पे कर दिया गया था, पृथक निर्वाचन। अब यही पृथक निर्वाचन को लेकर गांधी काफ़ी टेंशन में थे। दूसरा गोलमेज सम्मेलन भी असफल हुआ, तीसरे में तो कोई गया ही नहीं कांग्रेस की तरफ से। तो गांधी ने इस सांप्रदायिक अधिनिर्णय को भारतीय एकता और राष्ट्रवाद पे एक हमले के रूप में देखा और उनका मानना था कि दलितों के लिए अलग-अलग मतदान समाज में एकीकरण की प्रक्रिया को क्या कर देगा, धीमा कर देगा। तो जब एकीकरण की प्रक्रिया ही नहीं होगी तो कभी भी भारत आज़ाद हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। अब यही है कि जब ब्रिटिश सरकार ने अंबेडकर की मांग को मान लिया तो गांधी जी ने 20 सितंबर, ये डेट याद रखिएगा, मैं, मैं इंपॉर्टेंट डेटों को मैं लिख रहा हूँ, 20 सितंबर 1932 को आमरण अनशन यहाँ पे शुरू कर दिया। और स्थिति जब बिगड़ती गई तो अंबेडकर ने अंततः गांधी जी की बातों को यहाँ पे स्वीकार किया और 24 सितंबर को, 24 सितंबर 1932 को पूना संधि यहाँ पे हुआ, जिसमें अंबेडकर ने पृथक निर्वाचन के विचार को छोड़ दिया, लेकिन दलित वर्गों के लिए आरक्षित सीटों के लिए संयुक्त निर्वाचन का विचार स्वीकार कर लिया गया, गांधी के द्वारा यहाँ पे दिया गया था। और इसने प्रांतीय विधायिकाओं के लिए सीटें आरक्षित कर दी गई, जो कि प्रांतीय विधानसभाओं में इकहत्तर से बढ़ा के 147 और केंद्रीय विधानमंडल में देखा जाए तो कुल 18% तक कर दी गई थी। तो आई होप आप लोग चीज़ों को समझ रहे होंगे, इसीलिए कथन सेकेंड है, कथन पहला का प्रथम का सही व्याख्या कर रहा है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। 1856 में नवाब वाजिद अली शाह को उनके क्षेत्र में कुशासन होने के तर्क पर गद्दी से उतारकर कलकत्ता निर्वासित कर दिया गया था, जो कि बिल्कुल ही करेक्ट स्टेटमेंट है। दूसरा है यहाँ पे नवाब पर यह अभियोग लगाया गया था कि वे विद्रोही मुखिया और तालुकदारों पर नियंत्रण पाने में असमर्थ रहे, ये भी बिल्कुल सही है। तो कथन सेकेंड कथन वन का सही व्याख्या कर रहा है, करेक्ट उत्तर आ जाएगा यहाँ पे ए। अब यहाँ पे आपको ध्यान होगा आउटरम रिपोर्ट के आधार पे किया गया था सब, आउटरम रिपोर्ट, जो पूरी तरीके से एक जाल साजी रिपोर्ट भी इसको माना जाता है। उस समय डलहौजी था और डलहौजी ने इसी रिपोर्ट को आधार मान के 1856 में अवध का विलय कर लिया। अब थोड़ा बैकग्राउंड आप लोग समझने का प्रयास करें कि क्या क्या चला था पीछे। 1801 के आसपास अवध पर सहायक संधि लागू कर दी गई थी। अब सहायक संधि का मतलब क्या था यहाँ पे कि नवाब को अपने सैन्य बल को भंग करना पड़ता था, अंग्रेज़ों को अपने सैनिक को राज्य के भीतर लाने की अनुमति, अंग्रेज राज्य के भीतर रहेंगे, ब्रिटिश रेजिडेंट की सलाह के अनुसार कार्य करना, अब पूरी तरीके से जो जुडिशरी सिस्टम है वो सब भी वहाँ पे अप्लाई कर दिया गया। अपने सशस्त्र बलों से वंचित, अब यही समझना है ना कि अब नवाब के पास अपना जो सेना है ही नहीं, दूसरों के रहमो करम पे है। तो अब यही से माना जाता है कि नवाब राज्य के भीतर कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए तेजी से अब अंग्रेजों पर निर्भर हो गया। अब वह विद्रोही प्रमुखों और ताल्लुकों पर नियंत्रण नहीं रख सकता था। इसी बीच अवध के क्षेत्र को प्राप्त करने में ब्रिटिशों को दिलचस्पी बढ़ गई, क्योंकि उन्हें लगा कि वहाँ की जो मिट्टी है इंडिगो के लिए, नील की खेती के लिए, कपास के उत्पादन के लिए अनुकूल है। अब यहाँ पे ज़रूरी था कि पहले तो बफर जोन के रूप में उसको बनाया गया था, लेकिन अब वहाँ से व्यापारिक लाभ लेना अंग्रेज़ों का मुख्य उद्देश्य था। और 1850 के दशक तक ये भी आपको समझना है कि उस समय तक भारत की जो राजनीतिक व्यवस्था थी बिल्कुल ही अंग्रेज़ों के अनुकूल हो चुकी थी। मराठा दोआब हो गया, कर्नाटक, पंजाब, बंगाल, सारे ही क्षेत्रों को अधिग्रहण कर ही लिया गया था। बचा कौन था? अवध ही बचा हुआ था जो अंग्रेज़ों की आंखों में चुभ रहा था। तो 1856 में इसे भी यहाँ पे पूरा कर लिया। अब यही आपको समझना है कि ब्रिटिश सरकार ने माना कि वाजिद अली शाह एक अलोकप्रिय शासक है, लेकिन इसके जस्ट उल्टा था। बहुत सारे इतिहासकार बताते हैं कि जो वाजिद अली शाह था उसकी लोकप्रियता अपने लोगों में काफ़ी अच्छी खासी बनी हुई थी। इसलिए जब वाजिद अली शाह को जब अवध से निकाला जा रहा था तो आसपास के क्षेत्रों में कानपुर वगैरह, लखनऊ वगैरह जो भी क्षेत्र हैं, लोग मतलब रो रहे थे, विलाप के गीत गा रहे थे। तो आउटरम की जो रिपोर्ट है सरासर क्या थी, वो गलत थी। इसीलिए दोनों कथन व्यक्तिगत रूप से सही है, लेकिन कथन सेकेंड है, कथन वन का सही स्पष्टीकरण है। प्राचीन समाजों के अभिजात्य, जिसे विशिष्ट वर्ग बोला जाता है, परिवारों के बारे में इतिहासवेत्ता अधिकतर अभिलेखों से सूचनाएं प्राप्त करते हैं। बिल्कुल सही है। सातवाहन अभिलेख प्रायः एक प्राकृतिक पद पुत्र से पूर्ण या समाप्त होता है, जिसका अर्थ है बेटा।
देखिए, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा यहाँ पे गलत हो जाएगा। ये समझते हैं, पहला सही है तो क्यों है, दूसरा गलत है तो क्यों है। देखिए, शुरुआती जो समाजों के लिए यहाँ पे जो भी यहाँ पे इतिहासकारों के द्वारा इतिहासकारों के द्वारा बरामद किया गया शिलालेख है, शिलालेखों से काफ़ी आसानी से संभ्रांत परिवार, आपको समझना है ना, जो भी संभ्रांत जो परिवार हैं आखिर वही ना अपना अभिलेख लिखवाएगा। आज भी देख लीजिए, वही लोग जो अपर क्लास हैं या फिर जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं वही लोग अपना बुक लिखेंगे, तो उसमें अधिकतर जानकारी उन्हीं लोगों के बारे में मिलेगी। और उस समय होता भी था, गरीब लोगों का इतिहास, फिर गरीबों का इतिहास कौन लिखता है? कोई नहीं लिखता है, खुद तो लिख नहीं पाएंगे। इसीलिए यहाँ पे देखेंगे तो इतिहासकारों के द्वारा जो भी यहाँ पे विवाह सहित पारिवारिक संबंधों का, ठीक है, पता लगाने की संभावना बढ़ जाती है, अनुमति मिल जाती है। हालांकि आम लोगों के पारिवारिक संबंधों को फिर से कोरिलेट करना, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करना, ये बहुत चैलेंजिंग टास्क हो जाता है इतिहासकारों के लिए, क्योंकि उनके बारे में उतनी जानकारी नहीं मिलती है। दूसरा है यहाँ पे सातवाहनों के बारे में। देखिए, अब यहाँ पे आप लोगों को पता होगा कि सातवाहन जो शासक थे, जितने भी शासक आए, जैसे गौतमीपुत्र सातकर्णी, वशिष्ठीपुत्र सातकर्णी, कई सारे पीढ़ियों के नाम हैं जो भी शिलालेखों से बरामद हुए हैं। अब उसमें जो भी यहाँ पे शीर्षक लगा हुआ है ना, आपको समझना है, जो भी यहाँ पे शीर्षक लगा है सातकर्णी, वो माता को इंडिकेट करता है। ध्यान रखिएगा, माता को इंडिकेट करता है। जैसे कि गौतमी पुत्र शब्द का अर्थ है गौतमी का पुत्र, माने गौतमी, ठीक है, जो उनकी माँ थी। जहाँ गौतमी और वशिष्ठी जैसे नाम गौतम और, ठीक है, और वशिष्ठी के स्त्री रूप हैं, जैसे कि वैदिक दृष्टिकोण, जिनके बाद, ठीक है, गोत्र का भी नाम आया। और दूसरा चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, कि पुत्र जो पुत्र है यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, पुत्र संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ यहाँ पे पुत्र ही होता है। और समान शीर्षक राजा और जो भी शब्द था जैसे पुत्र के साथ समाप्त होता है, एक प्राकृतिक शब्द है जिसका अर्थ होता है यहाँ पे बेटा। यही आपको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, जिसका अर्थ यहाँ पे क्या है, बेटा दिया हुआ है यहाँ पे। तो ये पूर्णतः क्या हो सकता है, सही यहाँ पे नहीं हो सकता है, ठीक है। अपने आप में स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाएगा, क्योंकि इंडिकेट किसको किया जा रहा है, माता को यहाँ पे किया जा रहा है। आई होप चीज़ों को आप लोग समझ रहे होंगे। अर्थात मैं एक लाइन में बोलूँ तो देखिए, सातवाहन जो राजवंश था मातृसत्तात्मक था, मातृसत्तात्मक था यहाँ पे, जहाँ पे माता को अधिक प्रायोरिटी दिया जा रहा था। पितृसत्तात्मक की जैसा नहीं था कि मौजूद नहीं था, वहाँ पे भी देखेंगे तो जो शासक बनता था वो पुत्र ही बनता था, लेकिन जो अभिलेख मिला है इसमें जो बल दिया गया है पिता पे नहीं दिया गया है बल्कि माता पे दिया है, सिंपल सा। 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में ब्रिटिश कालीन भारत के नगर नियोजन के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? नगरों की उन्नति के लिए धन सार्वजनिक लॉटरी के द्वारा भी एकत्रित किया जाता था, बिल्कुल सही है। 19वीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में महामारी की आशंकाओं ने नगर नियोजन को बढ़ावा दिया, ये भी बिल्कुल सही है। तो देखेंगे तो 19वीं शताब्दी के शुरुआत में ब्रिटिश भारत में जो नगर नियोजन किया गया वो लॉटरी कमेटी के मदद से यहाँ पे किया जा रहा था। नगर नियोजन का कार्य सरकार ने, ठीक है, लॉटरी कमेटी 1817 के अंतर्गत इसके मदद से किया था। अब सार्वजनिक लॉटरी के माध्यम से शहर में सुधार के लिए यहाँ पे जो भी धन था ये इकट्ठा किया जाता था। क्यों जरूरी था शहर बनाना अंग्रेजों के लिए? देखिए, ये उनका मकसद ये नहीं था कि शहर बना दिया जाए तो भारत के लोग अच्छे से रहेंगे। जैसे एक छोटे से एग्जाम्पल से आप लोग समझने का प्रयास करें, बीच में एक गांव में देखते होंगे कितना भी एक सुंदर घर बन जाए, पाँच मंजिल दस मंजिल, पूरा टाइल वाइल लग जाए, लेकिन आसपास क्या है, रोड अच्छे नहीं है, झुग्गी झोपड़ी है, गरीब लोग हैं यहाँ पे, उनके पास लाइवलीहुड नहीं है, अच्छा फैसिलिटी नहीं है। तो जब यहाँ गंदगी होगी, यहाँ गंदगी होगी तो बीच में इतना खूबसूरत घर कभी अच्छा दिखेगा? यहाँ पे कोई बीमारी फैलेगी तो यहाँ पे भी फैलेगा। ठीक यही चीज़ था अंग्रेज़ों के साथ कि अंग्रेज लोग रहता तो था उसी शहर में, लेकिन जो भी भारतीय लोग थे जहाँ मलिन बस्तियाँ थी, गंदगी तेज़ी से फैलती थी, तो स्वाभाविक सी बात है उसमें महामारी वगैरह फैलती ही फैलती थी, तो वे लोग चपेटे में आ जाते थे। इसीलिए उन लोगों को लगा कि नहीं, हम लोग जहाँ रह रहे हैं आसपास के एरिया ही यहाँ पे ठीक होना चाहिए। तो महामारी के खतरों को देखते हुए यह सब प्रयास किया गया। और बार बार जैसे फूस वगैरह की घर होती थी, आग भी लग जाती थी गर्मी के दिनों में, तो टाइल वगैरह यहाँ पे अनिवार्य कर दिया गया, छत वगैरह लगाना कि अब सब कोई छत लगाएगा, छत वाला घर बनाएगा। तो इस प्रकार से धीरे धीरे यहाँ पे नगर बसने लग गया। तो यहाँ पे देखा जाए तो करेक्ट उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, खुद बताइए आप लोग, ठीक है, सी हो जाएगा, एक और दो दोनों।
भारत की स्वतंत्रता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की स्वतंत्रता की सूचना देते हुए सत्ता के हस्तांतरण की घोषणा लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा की गई थी। बिल्कुल सही है। महात्मा गांधी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को राजधानी में उत्सव में उपस्थित नहीं थे। आज़ाद भारत के समय, उस समय सारे लोग जश्न मना रहे थे, लेकिन गांधी नहीं मना रहे थे। तो यहाँ पे दोनों ही कथन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। आइए समझने का प्रयास करते हैं। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, चूँकि जुलाई उन्नीस सौ, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में अंतिम वायसराय माउंटबेटन द्वारा यह तो घोषणा कर ही दिया गया था कि भारत पूर्ण रूप से यहाँ पे आज़ाद हो जाएगा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। अब यहाँ पे आपको समझना है कि देखिए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन द्वारा सत्ता हस्तांतरण की आधिकारिक घोषणा कर दी गई, लेकिन उस समय गांधी राजधानी में मौजूद नहीं थे क्योंकि वे लोगों के बीच बंगाल में थे। हिंसा फैल चुकी थी, विभिन्न समुदाय के बीच राज्य में हो रहे विभाजन और दंगों के कारण पहले से ही संकट में थे और हजारों लोगों को धर्म के नाम पर कत्ल, मतलब एक जो सिविल वार होता है, बहुत सारा मूवी जैसे मंटो मूवी मैं प्रीफर करूंगा, आप लोग देखिए आपको समझ में आएगा। क्योंकि बीच वाला जो एरिया जैसे बिहार का एरिया, यूपी का एरिया है, ठीक है, जो भी देखे जाए, ठीक है, बीच वाले एरिया में पता नहीं लग पाता था उस समय, सूचना उतना अच्छा नहीं था। लेकिन ईस्ट और वेस्ट, खासकर उत्तर पश्चिम और पूरब के क्षेत्रों पे जो उस समय नरसंहार हुआ है, जो लोगों को कष्ट का सामना करना पड़ा है, गांधी को पता था ये सारी बातें और वे उन्हीं लोगों के बीच जाके उसको रोकने का प्रयास कर रहे थे। तो इसीलिए राजधानी में उपस्थित यहाँ पे नहीं थे, उत्सव में उपस्थित नहीं थे। कांग्रेस में निम्नलिखित में से कौन समाजवादी दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करता है? समाजवादी दृष्टिकोण का देखिए जो प्रतिनिधित्व करता है, जिसे जयप्रकाश नारायण के साथ साथ यहाँ पे नाम आ जाता है नरेंद्र देव, इन्हीं लोगों के द्वारा यहाँ पे देखेंगे तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की गई थी, जो कांग्रेस की समाजवादी शाखा के रूप में मौजूद थी। 17 मई 1934 को, जिसमें प्रमुख नाम है जयप्रकाश नारायण और कांग्रेस के अन्य सदस्यों के द्वारा की गई थी। जयप्रकाश नारायण इस पार्टी के महासचिव भी बने हुए थे।
क्यों हुआ था कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन? तो देखिए, गांधी से मतभेद, विचारों में लेके, विचारों को लेके गांधी से मतभेद था, इसीलिए कांग्रेस के भीतर ही किया गया था। देखिए, कांग्रेस के भीतर यहाँ पे जैसे स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी, वैसे ही यहाँ पे भी कर दिया गया, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी भी यहाँ पे कर दिया गया, जिसमें इम्पोर्टेंट नाम है। और यहाँ पे लक्ष्य रखा गया था स्वतंत्रता को, समाजवाद को, और यही कारण है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत जब आज़ाद हुआ, स्वतंत्रता तो इनका लक्ष्य पूरा हो गया, लेकिन समाजवाद तो एक दिन में आएगा नहीं। तो 1948 में सीएसपी को, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को डिमोलिश भी कर दिया गया। और भी नाम है जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक भारत के पहले राष्ट्रपति भी रह चुके दो दो बार। मौलाना आज़ाद मानव संसाधन और विकास मंत्रालय के तहत भारत सरकार के पहले शिक्षा मंत्री भी थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल नाम ही काफ़ी है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री, भारत गणराज्य के संस्थापक के पिता, ऐसे बहुत सारी उपलब्धि है सरदार पटेल की। हड़प्पा सभ्यता के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? शिल्प तथ्यों में असाधारण एकरूपता पाई जाती है, जैसे कि मिट्टी के बर्तनों, मुहर, ईंट और तौल से सुस्पष्ट है। बिल्कुल यहाँ पे सही है। हड़प्पा संस्कृति ने अपने शहरों को बिल्कुल ही शतरंज प्रणाली की तरह होता है ना, इसे सड़क का जाल, जल निकासी प्रणाली, मतलब जितनी भी तारीफ किया जाए हड़प्पा काल की वो कम है। अन्नागार की बात कर लिया जाए, महान स्नानागार की बात कर लिया जाए, हर जगह आपको एक असाधारण एकरूपता दिखाई देगी। और ये इसीलिए तो माना जाता है ना कि कोई कोई ना कोई केंद्रीकरण सत्ता जरूर मौजूद हो गया जो उन सारे चीज़ों को संचालित कर रहा होगा। जैसे भारत में ही अभी रुपया हर जगह चल रहा है, जो भी पैरामीटर्स लगाए हैं, जो भी नियम कानून बनाए जा रहे हैं, हर जगह उसको फॉलो किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं एक रूपता आपको दिखाई दे रही है कि नहीं दे रही है। यही चीज़ हड़प्पा काल में था, इसीलिए पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट है, बाद के हड़प्पा स्थलों में भी उसी निर्माण तकनीक को उपयोग में लिया गया जो परिपक्व हड़प्पा स्थल में प्रयुक्त की गई थी। अब यहाँ पे मैं तीन स्टेज लिख रहा हूँ हड़प्पा काल को लेके, आप लोग खुद बताइएगा। जैसे पहला हड़प्पा काल का है यहाँ पे ग्रामीण सभ्यता, और दूसरा है यहाँ पे परिपक्व हड़प्पा, इसी को हम बोल देते हैं शहरी सभ्यता। तीसरा है यहाँ पे ग्रामीण सभ्यता, क्योंकि परिपक्व हड़प्पा जब पूरी तरीके से चरमरा गई तो फिर से किसमें कन्वर्ट हो गई, ग्रामीण में। अब पीछे से आप लिंक कर सकते हैं, पूरा पाषाण काल से ही लिंक कर लीजिए कि पूरा पाषाण काल से जितना भी खोज हुआ सब होते गया, मध्य पाषाण, नौ पाषाण काल आते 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 कृषि बस्ती सब बसने लगा। तो वही सारा चीज़ एक जो इंटीग्रेशन जो दिखाई देता है हमें इस ग्रामीण सभ्यता में दिखाई देता है, अच्छा खासा दिखाई देता है। अब इस ग्रामीण सभ्यता में देखेंगे तो कृषि बड़े पैमाने पे किया गया, अधिशेष बचने लगा तो गैर कृषि कर्मों को प्रोत्साहन मिला, कोई शिल्पकार बन गया, अलग अलग काम करने लगा, वस्तु विनिमय प्रणाली यहाँ पे आ गई। कुल मिला के देखा जाए तो देख पा रहे हैं किस तरीके से प्राथमिक क्रियाकलाप के साथ साथ द्वितीय क्रियाकलाप यहाँ पे शुरू हो चुकी है। अब स्वाभाविक सी बात है कि धीरे धीरे बहुत सारा कंस्ट्रक्शन का काम भी होगा, लोग और अपनी आवश्यकताओं को आसान बनाएंगे, पूरा करेंगे, शहरीकरण का विकास होगा यहाँ पे। अब यही समझना है आपको कि ये शहरीकरण का जो विकास हो रहा है, वैज्ञानिक पद्धति अभी हमने देखा पूरी तरीके से शतरंज प्रणाली की तरह काटती हुई पर काटती सड़कें, सड़कों का जाल, जल निकासी प्रणाली, तो जब ये पूरी तरीके से ध्वस्त होने लगी, ये जो नगरीकरण प्रणाली है पुनः ग्रामीण प्रणाली में अगर ये आ रहा है तो ग्रामीण प्रणाली में आ रहा है तभी मैंने जो भी फैसिलिटी का नाम लिया, वैज्ञानिक पद्धति, सड़कों का जाल, ढकी हुई नालियाँ, क्या यहाँ पे दिखेगा आपको? अगर ये दिखेगा तो फिर ये शहर ध्वस्त ही नहीं होगा। I hope चीज़ों को आप लोग समझ रहे होंगे। इसलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा कि बाद के हड़प्पा स्थलों में उसी निर्माण तकनीक को उपयोग में लिया गया जो परिपक्व हड़प्पा स्थलों में प्रयुक्त की गई थी, ये सरासर गलत हो जाएगा। ठीक है। जैन धर्म के विषय में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? जैन धर्म में सबसे महत्वपूर्ण विचार यह है कि संपूर्ण विश्व जीवंत है, यहाँ तक कि पत्थरों, चट्टानों और पानी में भी जीवन है। बिल्कुल ये करेक्ट स्टेटमेंट है। जैन धर्म में सबसे महत्वपूर्ण विचार यही है कि संपूर्ण विश्व में जीव है, यहाँ तक कि पत्थर, चट्टान, पानी में भी जीवन है। कर्म के चक्र से स्वयं को मुक्त करने के लिए वैराग्य और तपस्या की आवश्यकता होती है। ये भी जैन धर्म में ही बताया गया है कि जैन धर्म के अनुसार कर्म के चक्र से स्वयं को मुक्त करने के लिए, मोक्ष प्राप्त करने के लिए गंभीर वैराग्य और तपस्या की आवश्यकता होती है। अर्थात यहाँ पे कष्ट देना पड़ेगा तब होगा। और बुद्ध क्या बोल रहे हैं कि तृष्णा को त्यागो, यही तृष्णा तुम्हें बार बार पुनर्जन्म कराएगा, पुनर्जन्म कराएगा और यहाँ पे मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो पाएगी। तृष्णा को त्याग दो, पुनर्जन्म रुक जाएगा, मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे जैन धर्म में क्या है, कठोरता है, यहाँ पे शरीर को कष्ट देना पड़ेगा। तो इस दृष्टिकोण से देखा जाए तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा सी, जैन धर्म में कुछ और भी बातें हैं, जैसे कि एग्जाम रिलेवेंट पहले तीर्थंकर ऋषभ नाथ हैं, महावीर चौबे और सॉरी ट्वेंटी फोर माने चौबीसवें तीर्थंकर और अंतिम तीर्थंकर भी है। जैन धर्म के अनुयायियों को यहाँ पे जैन कहा जाता था, आज भी कहा जाता है, ठीक है। जैन धर्म वर्ण व्यवस्था की अवधारणा की निंदा करता है, ये सब डायरेक्ट पूछ लिया जाता है प्रश्न, ठीक है। वर्ण व्यवस्था की यहाँ पे निंदा करता है, कर्म पे विश्वास करता है और भगवान के अस्तित्व को देखेंगे तो जैन और बौद्ध दोनों ही यहाँ पे साइलेंट मोड में ही रहते हैं, ठीक है। इनमें से कौन बुद्ध की धात्री माँ थी? बहुत आसान सा प्रश्न है, ठीक है, और इसका करेक्ट उत्तर आपको पता ही होना चाहिए। महाप्रजापति गौतमी है यहाँ पे, जो खुद ही बुद्ध की मौसी थी और मौसी के साथ साथ जब आनंद के रिक्वेस्ट बौद्ध संघ में महिलाओं की अनुमति दी गई तो पहली भिक्षुणी भी बनी, पहली नन भी बनी, उनकी मौसी ही बनी ही यहाँ पे। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोग जान लीजिए, जैसे कि बौद्ध धर्म से रिलेटेड महायान है, उसी के उल्टा यहाँ पे हो जाएगा हीनयान है। दोनों में थोड़ा आप लोग को मैं समझा देता हूँ, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट बात है। वैसे तो वन लाइनर तो आप लोगों को ध्यान ही होगा। देखिए महायान में क्या होता है, तो बुद्ध की मृत्यु के बाद एक समूह विकसित हुआ जो मानता था कि सभी मानवता के लिए जरूरी है निर्वाण की प्राप्ति, मोक्ष की प्राप्ति, और यह पूरी तरीके से सभी लोगों के लिए उपलब्ध है। अब ये सब जो बातें कर रहा है कौन कर रहा है? महायान वाले कर रहे हैं कि सारे लोगों को यहाँ पे मिल सकता है, अगर सभी लोग बुद्ध की शिक्षाओं को फॉलो करें तो यहाँ पे मिल सकता है, कोई समस्या यहाँ पे नहीं होगी। महायान बौद्ध धर्म में सभी जो शिक्षाओं को फॉलो करेंगे, मानेंगे, उनको आसानी से बोधिसत्व की प्राप्ति यहाँ पे हो पाएगी। लेकिन हीनयान में जस्ट उल्टा था, इनका ऐसा मानना नहीं था और इनका मानना था कि सारे लोग यहाँ पे मिल नहीं सकते हैं, सारे लोगों के यहाँ पे मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती है, केवल जो स्पेशल कैटेगरी के जो बुद्ध लोग हैं वही यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। आगे चल के इन हीनयान को यहाँ पे थेरवाद के रूप में भी यहाँ पे जाने लगा, थेरवाद, ठीक है। थेरवाद का अर्थ है बड़ों का मार्ग, सिंपल सा बात है, और महायान को यहाँ पे छोटों का मार्ग यहाँ पे कर दिया गया। लेकिन आगे चल के देखेंगे तो महायान बड़ों का मार्ग होगा, हीनयान छोटों का मार्ग होगा, ठीक है। आगे आएगा कहीं प्रश्न आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। मिलिंद पन्हों को भी आपको ध्यान रखना होगा, जिसमें राजा मिनांडर और बौद्ध भिक्षुक मिलिंद पन्हों के बीच।
सॉरी नागसेन है ना, नागसेन वर्सेस मिनांडर के बीच, मिनांडर के बीच जो पूरा का पूरा बातचीत है, बातचीत है उसी को यहाँ पे संकलित किया गया है मिलिंद पन्हों में, मिलिंद पन्हों में यहाँ पे किया गया है। तो ये भी काफ़ी ऑथेंटिक ग्रंथ है बौद्ध धर्म से संबंधित चीज़ों को जानने के लिए। राजा मिनांडर काफ़ी फेमस था, 160 बीसी से लेके 130 बीसी तक इसने भी शासन किया। बोधिसत्व के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है, उन्हें ऐसी दयालु हस्ती के रूप में समझा जाता था जिन्होंने अपने प्रयत्नों से पुण्य संचित किए हुए। अभी मैंने आपको बताया हुआ था, उन्होंने निब्बान प्राप्त करने के यत्न किए थे। देखिए निब्बान और निर्वाण दोनों मतलब एक ही अर्थ है। संस्कृत में हम लोग निर्वाण बोलते हैं और पाली में इसको निब्बान बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल सही लिखा गया, कन्फ्यूजन नहीं करना है। देखिए यहाँ पे जो व्यक्ति बुद्ध बनने या मोक्ष प्राप्त करने के मार्ग पे है वो उन्हीं को बोधिसत्व कहा जाता है। बोधिसत्व का मतलब। और महायान बौद्ध धर्म का विकास तो ही आपको ध्यान होगा, पहली शताब्दी ईसा पूर्व तक देखा जाए तो बुद्ध को एक ऐसे इंसान के रूप में माना जाता था जो अपने प्रयासों के माध्यम से अर्थात आत्मज्ञान के माध्यम से निर्वाण की प्राप्ति कर सकता है। इसीलिए बौद्ध शिक्षाओं ने निर्वाण को प्राप्त करने में आत्म प्रयास को बहुत अधिक महत्व दिया है। अब ये कैसे प्राप्त करेगा, तो इसमें बताया गया कि दस परमिताओं को, दस परमिताओं का अगर पूर्ण पालन किया जाए तो बोधिसत्व हो जाएगा। बोधिसत्व जब दस बलों या भूमियों के रूप में भी जाना जाता है, जैसे कि मुदिता, बिमला, दीप्ति, अर्चिस्मती, सुदुर्जया, अभिमुखी, दुरंगमा, अचल, साधुमती, धम्म मेघा, ये सबको जब प्राप्त कर लेते हैं तब गौतम बुद्ध कहलाते हैं, बुद्ध बन जाते हैं। और यही है बोधिसत्व की अवधारणा है। यही जो नया सोच आया, आगे चल के देखेंगे। पहले क्या था कि आराम से चार आर्य सत्व को मारिए, अष्टांगिक मार्ग को मानिए, निर्वाण की प्राप्ति हो जाएगी। लेकिन अब यहाँ पे क्या आ गया, दस परमिताएं यहाँ पे आ गई, इनको मानिए तब बोधिसत्व की अवधारणा हो जाएगी। तब यही नया सोच आ गया। इसी नया सोच को कहा गया यहाँ पे बड़ा वाहन। तभी मैंने बताया था आपको, ठीक है, बड़ा वाहन कहा गया। और इससे पुरानी परंपरा को यहाँ पे छोटा वाहन बोला गया, छोटा वाहन, ठीक है। तो थोड़ा चेंजेज आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर यहाँ पे होना चाहिए।
पत्थर पर बनी उभारदार मूर्ति कला के रूप में स्वर्ग से गंगा नदी के अवतरण का चित्रण कहाँ किया गया है? करेक्ट उत्तर है ये इसका, ठीक है, बी, महाबलीपुरम में। तमिलनाडु के कांचीपुर जिले में बंगाल की खाड़ी के कोरोमंडल तट पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। महाबलीपुरम में एक स्मारक जो पत्थर पर बनी इतनी शानदार तरीके से उसमें दिखाया गया है, उभरदार मूर्ति कला के रूप में स्वर्ग से गंगा नदी के अवतरण का चित्रण है। सबसे उसकी खास बात है कि उभारदार मूर्ति कला है, एक विशाल खुली हुई चट्टान है जो दो एकात्मक पत्थरों पर उत्कीर्ण किया गया है और उभारदार मूर्तिकला भागीरथी या फिर भागीरथ के नेतृत्व में गंगा नदी के अवतरण की कहानी को दर्शाता है। इस प्रकार देखा जाए तो गंगा जल को अलौकिक शक्तियों से यहाँ पे युक्त माना जाता है और बिल्कुल उसी के किनारे देखेंगे तो अर्जुन की तपस्या को भी पल्लव विरासत, जो कि पल्लव शासक थे, ठीक है, उनके विरासतों पे यहाँ पे दिखाया गया है, चित्रित किया गया है। तो कितना शानदार दृश्य होगा, आप एज्यूम कर सकते हैं। निम्नलिखित में से भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की अभिलक्षणिक विशेषता क्या नहीं है? भारत के आधिपत्य अर्थात डोमिनियन देख पा रहे हैं, सिंधु, बलूचिस्तान, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस को छोड़कर शेष भारत का क्षेत्र मिला। बिल्कुल सही है। इस अधिनियम में ब्रिटिश संसद की विधायी इच्छा से एक संविधान निर्धारित करने को तलाशा गया। अब यहाँ पे देखेंगे ना तो बी ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा, चूँकि आपको ध्यान होना चाहिए भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस जो कि तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना के नाम से भी इसको जाना जाता है, ब्रिटिश संसद के द्वारा पास किया गया था। ठीक है, पारित देखिए आधारित था तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, लेकिन पारित किया गया था पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को और 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, शाही परमिशन यहाँ पे मिल चुका था। इसमें मुख्य विशेषता क्या थी कि दो स्वतंत्र राज्य भारत और पाकिस्तान के रूप में आएगा। सीमाओं का निर्धारण के लिए आयोग बनाया गया सर या फिर सर सिरिल रेडक्लिफ द्वारा, ठीक है, अध्यक्षता की गई, हेड थे वहीं। और इसमें जो भी पंजाब और बंगाल के विभाजन और उनके लिए अलग अलग सीमाओं की अनुमति दी गई और पाकिस्तान में सब शामिल किया गया था। ये सारा क्षेत्र देखेंगे, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल, सिंध का क्षेत्र, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, असम, सिवलपुर, खैरपुर के सिलहट विभाग, बलूचिस्तान, बलूचिस्तान की अन्य आठ रियासतें सब इसमें यहाँ पे शामिल थी। लेकिन रियासतें भारत या पाकिस्तान में शामिल होने या अलग रहने के लिए स्वतंत्र थी, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन दोनों राज्यों को संविधान सभा अपने संबंधित देश के संविधान का निर्माण करने के लिए स्वतंत्रता दी थी, ये तो यहाँ पे गलत हो जाएगा ना, तो इसीलिए यहाँ पे ठीक है ये गलत हो जाएगा।
इस अधिनियम में दो स्वतंत्र अधिनियम की स्थापना करने का प्रस्ताव था। सही है, प्रत्येक डोमिनियन की संविधान सभा को किसी भी संविधान को बनाने और अंगीकार करने की असीमित शक्ति का होना दिया जाना था, ये भी बिल्कुल सही है। तो विशेषता नहीं है, करेक्ट उत्तर यहाँ पे बी होगा। निम्नलिखित वाणिज्यिक केंद्रों में से किसका मध्य 18वीं शताब्दी के बाद से पतन हो गया? तो यहाँ पे जो पुराना होगा पतन तो उसी का होगा, नए वालों का पतन तो नहीं होगा। जो भी केंद्र बना, जैसे कि कलकत्ता है, देख पा रहे हैं पूर्वी क्षेत्र, मद्रास दक्षिणी क्षेत्र, बॉम्बे पश्चिमी क्षेत्र, तो इसका पतन कहाँ हुआ? ये तो और अधिक उभरते गया उभरते गया। ढाका करेक्ट उत्तर होगा यहाँ पे सी। क्योंकि पूर्व औपनिवेशिक समय में देखेंगे 18वीं शताब्दी के आसपास अभी हमने देखा भी था कि नगर वगैरह का विकास होना शुरू हो गया था, बड़े रूप में परिवर्तन आया। और औपनिवेशिक काल में शहरों के विकास को जानने से पूर्व ब्रिटिश शासन से पहले ही शताब्दियों के दौरान शहरी केंद्रों को हमें ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है, देखने की ज़रूरत है। क्योंकि 18वीं शताब्दी के मध्य में परिवर्तन का एक नया चरण था। उस समय देखेंगे तो जैसे कि ढाका है, इधर ढाका, इधर हो गया सूरत, मसूलीपट्टनम, ये सारे शहर धीरे धीरे क्या समाप्त होते चले गए। कारण क्या था? आपको ध्यान होगा कि सत्रह सौ सत्तावन में जब से प्लासी का युद्ध लड़ा गया, अंग्रेजों ने सारा ध्यान बंगाल पे लगाना शुरू किया और बंगाल में लगाना शुरू किया कोलकाता, हुगली नदी के किनारे, वो सारा एरिया यहाँ पे डेवलप होते गया होते गया। इसके अलावा फिर बॉम्बे, इधर बॉम्बे, इधर मद्रास, ये सब यहाँ पे डेवलप होने लगा। तो जब ये सारा क्षेत्र जो कि बंदरगाहों के किनारे है सब ये डेवलप हो रहा है, तो बाकी क्षेत्र क्या होगा? सो सपोज करिए बाकी क्षेत्र तो उससे कम ही डेवलप होगा या फिर धीरे धीरे उसका डिक्लाइन होना तय ही हो जाएगा। और यही हुआ भी यहाँ पे, कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास नए औपनिवेशिक बंदरगाह नई आर्थिक राजधानी के रूप में तेजी से उभरा और औपनिवेशिक प्रशासन और राजनीतिक शक्ति का केंद्र बन गया। तो ये भी था, लेकिन इसका उतना महत्व नहीं रह गया। जैसे ढाका, सूरत, ठीक है, मसूलीपट्टनम, थोड़ा उसकी इम्पोर्टेंस कम हो गया। 19वीं शताब्दी या फिर आरंभिक 20वीं शताब्दी में बंगाल नाट्य कला की एक अग्रणी हस्ती जिनका नाम था बनिनोदिनी दासी, इनका नाम याद रखेंगे। इनके बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? वे कलकत्ता में स्टार थिएटर अठारह सौ तिरासी में जिसकी स्थापना हुई थी, आदि प्रवर्तकों में से एक थी। बिल्कुल सही है।
उन्होंने 1910 और 1913 के बीच अपनी आत्मकथा अमार कथा मेरी कहानी को धारावाहिक के रूप में प्रदर्शित किया। दोनों ही सही है। इनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हमारा समाज शुरू से ही पितृसत्तात्मक समाज रहा है। आज तो थोड़ा बहुत कम भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन सोचिए आज भी अगर इतना है तो पहले कितना होगा। और उस समय जो नाम देख रहे हैं बिनो नोदनी दासी, औपनिवेशिक काल में कोलकाता में एक गरीब निम्न जाति फीमेल महिला के रूप में पैदा हुई, जिसने अपने परिवार का समर्थन करने के लिए आजीविका की तलाश के लिए 10 साल की उम्र से ही यहाँ पे थिएटर करना शुरू कर दिया। सोचिए, नीची जाति, गरीब, औपनिवेशिक काल, पितृसत्तात्मक समाज, मतलब बिल्कुल ही धाराओं के विपरीत चल गई शुरू में ही। और उन दिनों ऊंची जाति के परिवार की महिलाओं को भी मंच अभिनय करने की अनुमति नहीं थी, और ये देखिए नीची जाति होते हुए चली गई। काफ़ी चैलेंजिंग रहा होगा इनकी जर्नी, और यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इनका टाइम पीरियड है अठारह से लेके 1941 के बीच है। वह बंगाल थिएटर में एक अग्रणी महिला के रूप में उभरी। खासकर बीसवीं, उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी की शुरुआती में नाटककार और निर्देशक एक नाम आता है गिरीश चंद्र घोष के साथ। गिरीश चंद्र घोष के साथ मिलकर काम किया। वे कलकत्ता में स्टार थिएटर की स्थापना की और उनमें से मतलब स्टार थिएटर की स्थापना हुई तो उनमें से ये भी एक थी। और इसी के माध्यम से उन्होंने अपनी आत्मकथा अमार कथा, जिसे मेरी कहानी बोला जाता है, 1910 से लेके 1913 के बीच धारावाहिक बनाया और उन्होंने समाज में अपनी भूमिकाओं को जीवित करने में महिलाओं की समस्याओं का, ठीक है, सामना करना ही पड़ा। लेकिन उस समय महिलाओं के, महिलाओं से संबंधित मुद्दों को उठाया। तो पेट्रियार्कल सोसाइटी में ही आपको समझाना चाह रहा हूँ कि उस समय इनके लिए रास्ता इतना आसान नहीं था, बहुत सारी समस्याएं उनको उठानी भी पड़ी। हिंद स्वराज का लेखक निम्नलिखित में से कौन था? इसका करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? महात्मा गांधी। बहुत सारी बुक हैं, एक बार हम लोग रिव्यू कर लेते हैं। वैसे हिंद स्वराज की बात करते हैं तो 1909 में गुजराती भाषा में महात्मा गांधी के पहले लेखन के रूप में आप समझ सकते हैं। और इसके अलावा और भी है महात्मा गांधी के द्वारा, जैसे कि बड़ा फेमस युगांतर ले लीजिए, ठीक है, युवा भारत, हरिजन, नवजीवन, हिंदू स्वराज या हिंद स्वराज, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, ये सारे यहाँ पे लिखा गया है। अरविंदो घोष के द्वारा भी देखा जाए तो कर्म योगी इनकी बहुत फेमस बुक है, कर्म योगी, सॉरी तभी मैंने युगांतर बोल दिया, ठीक है, यु, युगांतर यहाँ पे हो जाएगा अरविंदो घोष का, ठीक है, युगांतर, सावित्री, वंदे मातरम सब यहाँ पे लिखा गया है। सी आर दस के, सॉरी, सी आर दास के द्वारा जैसे कि भारत की आर्थिक इतिहास, इसमें दादा भाई नौरोजी द्वारा रखे गए धन सिद्धांत का समर्थन किया गया। सॉरी, सी आर दास नहीं है, ये आर सी दत्त के द्वारा लिखा गया है, आर सी दत्त। दोनों का नाम सेम टाइप का लग रहा है ना। सी आर दास के द्वारा देखेंगे तो भारतीयों के लिए भारत अवज्ञा से माध्यम से स्वतंत्रता और अवज्ञा के माध्यम से स्वतंत्रता, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा भारत विभाजित, भारत विभाजित, ध्यान रखना है। बौद्ध ग्रंथ मध्यम निकाय किस भाषा में है? देखिए मध्यम निकाय जो है पाली भाषा में है। मध्यम निकाय बौद्ध धर्म ग्रंथ है और इसको लिया कहा गया है तो सुत्त पिटक से। सुत्त पिटक के पांच बौद्ध निकायों में से दूसरा निकाय है और इसकी रचना देखेंगे तो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर दूसरी शताब्दी ईस्वी के यहाँ पे, मैंने दूसरी शताब्दी ईस्वी के मध्य हुई है। एक बार मैं फिर से आपको रिपीट करा देता हूँ। देखिए बौद्ध ग्रंथ तो एक बार मैं आपको समझा भी देता हूँ। तीन ग्रंथ हैं, यहीं से निकल के आएगा ये भी बौद्ध ग्रंथ मध्यम निकाय। नंबर वन है यहाँ पे हो जाएगा विनय पिटक, दूसरा हो जाएगा यहाँ पे सुत्त पिटक, विनय सुत, और तीसरा हो जाएगा यहाँ पे अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक। और समझने का प्रयास करें। विनय पिटक में क्या बताया गया कि इसमें विस्तार से नियम दिया गया, नाम ही है विनय, ठीक है, विनय पिटक, विनय नियम जो भिक्षु संघ के लिए बनाया गया था। इसमें बताया गया था कि भिक्षु और भिक्षुणियों को प्रतिदिन के जीवन में किन किन नियमों का पालन करना चाहिए। दूसरा है यहाँ पे महत्वपूर्ण जो है यहाँ पे सुत्त पिटक, इसमें बौद्ध धर्म के सभी जो भी मुख्य जो सिद्धांत है सब बताया गया है और इसको यहाँ पे पांच भागों में बांटा गया है। यही पांच भाग भागों में जैसे कि दीघ निकाय, एक है मध्यम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय, खुद्दक निकाय, तो अब ये सब सुत्त पिटक से निकलेगा, ठीक है। और खुद्दक निकाय माना जाता है कि सबसे छोटा है, सबसे छोटा है और इसके पंद्रह अंग है और इसी का एक अंग है यहाँ पे धम्मपद, धम्मपद है और एक अंग है, ठीक है, सुत निपात भी है। अभिधम्म पिटक में धर्म और उसके क्रियाकलापों की यहाँ पे व्याख्या की गई है पूरी तरीके से। और वेदों में जिस तरह ब्राह्मण ग्रंथ है उसी तरीके से देखा जाए तो पिटकों में अभिधम्म पिटक भी है।